नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। देख सकते हैं कि TRE 3 पेपर लीक मामले में छपाई से पूर्व ही पेन ड्राइव में लिया गया था प्रश्न। जी हाँ, जो प्रश्न छपने गया था पेन ड्राइव से, उस पेन ड्राइव से पहले ही क्वेश्चन को ले लिया गया था। सॉल्वर गिरोह के पास मिले प्रश्न पत्र पर नहीं था बारकोड, प्रिंटिंग प्रेस भी जांच के दायरे में आया हुआ है। इस बार के गिरोह के अलग मास्टरमाइंड भी नया है। शिक्षक भर्ती परीक्षा संचालन से जुड़े कंप्यूटर और अन्य उपकरण किए जाएंगे सील। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं, एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। और खबर देख सकते हैं, बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि BPSC के द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा के तृतीय चरण के पेपर लीक मामले की जांच का दायरा बढ़ता जा रहा है। जो हाँ, BPSC TRE 3 है उसका जांच का दायरा बढ़ते जा रहा है, क्योंकि इसलिए क्योंकि BPSC ने इनकार कर दिया कि हमारे पास ठोस सबूत नहीं है। आर्थिक अपराध इकाई ईओयू की जांच में ये बातें सामने आई है कि सॉल्वर गिरोह को पेन ड्राइव में परीक्षा के प्रश्न पत्र की सॉफ्ट कॉपी दी गई थी। जी हाँ, जो BPSC पेन ड्राइव दिया था क्वेश्चन छपने के लिए, वो क्वेश्चन छपने से पहले ही सॉल्वर गिरोह के पास आ गया था, ऐसी सूचना पेपर में दी गई है। सूत्रों के अनुसार हजारीबाग में छापेमारी के दौरान सॉल्वर गिरोह के पास मिले प्रश्न पत्र पर बार कोड भी नहीं मिला है, क्योंकि छपने के बाद उसमें बार कोड होता है। ऐसे में आशंका है कि प्रेस में जाने से पहले ही प्रश्न पत्र की छपाई से पहले ही प्रश्न पत्र की सॉफ्ट कॉपी ले ली गई थी, यानी कि प्रश्न छपने से पहले पेन ड्राइव से ही ले लिया गया था। ईओयू को शक है कि इसमें परीक्षा संचालन से जुड़ा कोई अहम व्यक्ति शामिल हो सकता है। परीक्षा के प्रश्न पत्र की छपाई करने वाली एजेंसी और प्रिंटिंग प्रेस भी जांच के दायरे में है। जी हाँ, अब तो दायरा यहाँ तक बढ़ा था, अब दायरा जो एजेंसी है छपाई करने वाली और जो प्रिंटिंग प्रेस है वो भी दायरे में आ गए हैं। उन पे भी छापेमारी होगी और उनको भी पकड़ा जाएगा। जब खुलासा होगा तो देख लीजिएगा इसमें कितने लोग शामिल होंगे। अब यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है कि कंप्यूटर किया गया सील। अब कंप्यूटर जो सील किया गया उसमें क्या है वो हम आपको बताने वाले हैं।
सूत्रों के अनुसार ईओयू ने परीक्षा से जुड़ी जानकारी लेने के लिए BPSC को एक नोडल पदाधिकारी तय करने को कहा है। यानी कि क्या कहा वो जान लीजिए। सूत्रों के अनुसार ईयू ने परीक्षा से जुड़ी जानकारी लेने के लिए BPSC के एक नोडल पदाधिकारी को तय करने को कहा है। इसके अलावा परीक्षा संचालन से जुड़े अहम पदाधिकारियों की जानकारी भी मांगी गई है। यानी कि जो परीक्षा गाइड गाइडलाइन तैयार करते हैं, किनके देखरेख में होता है, वो पदाधिकारी का नाम भी मांगा गया है ताकि खुलासा हो सके इनमें कौन शामिल है। परीक्षा संचालन से जुड़े कंप्यूटर व अन्य उपकरणों को सील करने को कहा गया है। यानी कि जितने भी BPSC में उपकरण हैं जो जिसके माध्यम से परीक्षा संचालन होता है उसको लेकर है। ईयू जरूरत के अनुसार इनकी जांच कर सकती है। ईओयू सूत्र के अनुसार अभी परीक्षा से जुड़ा हर व्यक्ति व एजेंसी जांच के दायरे में है। BPSC से भी आवश्यकता अनुसार परीक्षा संचालन से जुड़ी जानकारी मांगी जाएगी। परीक्षा संचालन में किन की क्या भूमिका रही, प्रश्न पत्र की जानकारी किन किन लोगों के पास थी, यह सारी जानकारी एयू एकत्र कर रही है। यानी कि जांच के दायरे में अब BPSC के बड़े अधिकारी भी आ गए हैं। इसलिए यहाँ पे साफ कहा गया है कि कंप्यूटर भी सील किया गया है और जो जो परीक्षा में संचालन कर रहे थे अधिकारी पदाधिकारी, वो सब अधिकारी का लिस्ट भी मांगा गया है ताकि उनसे पूछताछ हो। रिमांड पर लेगी ईयू। देखिए अब किनको रिमांड पर लेगी वो हम बताते हैं। इस मामले में हजारीबाग से पकड़े गए करीब 270 अभ्यर्थियों व सॉल्वर गैंग के सदस्यों को जेल भेज दिया गया है। ईओयू सॉल्वर गैंग के <clears throat> सदस्यों को रिमांड पर लेने की भी तैयारी कर रही है। इस मामले में <clears throat> हाजीपुर और करबिगहिया से गिरफ्तार किए गए अभियुक्तों को खासकर रिमांड पर लेकर पूछताछ की जाएगी। जांच टीम को शक है कि इसमें अंतर्राष्ट्रीय गिरोह भी शामिल हो सकता है। पुलिस गैंग के सदस्यों की तलाश कर रही है। यानी कि अगर जांच चले तो बड़ा खुलासा देखने को मिल सकता है। यहाँ पे धांधली रोकने के तमाम उपाय विफल हो गए हैं। बीते 10 वर्षों में <clears throat> कई परीक्षाओं में सामने आ चुका है धांधली और पेपर लीक का मामला। प्रतियोगी परीक्षाओं में धांधली रोकने के तमाम उपाय नकल के ठेकेदारों के आगे विफल हो जा रहे हैं। पेपर लीक तो कहीं सेंट सेंट ऑफिस को उत्तर अटवाने और सेंटर पर परीक्षार्थी की जगह सॉल्वर तक की मीटिंग हो रही है। परीक्षा एजेंसी के तमाम दावों के बाद भी गिरोह सेन लगाकर अब आसानी से परीक्षा के प्रश्न पत्र तक हासिल कर ले रहे हैं। वर्ष 2017 से मार्च 2024 तक की बात करें तो BPSC द्वारा ली गई चार परीक्षाओं में कभी पेपर लीक तो कभी धांधली की बात उजागर हो चुकी है। इन मामलों में 350 से अधिक लोगों की गिरफ्तारी भी हुई और कई अन्य की आज भी तलाश जारी है। इसके बाद भी पुलिस और जांच एजेंसी परीक्षा माफिया व सॉल्वर गिरोह का नेटवर्क नहीं तोड़ पा रही है। गिरोह का जाल सिर्फ बिहार ही नहीं, झारखंड, यूपी, दिल्ली, उड़ीसा से लेकर अन्य राज्यों तक पसरा हुआ है। स्थिति यह हो गई है कि अगर पुलिस किसी एक गैंग की चेन को तोड़ने का प्रयास कर रही है तो दूसरा गैंग किसी और परीक्षा में धांधली कर दे रहा है। इस बार गिरोह के अलग मास्टरमाइंड भी नया है। 2021 की राष्ट्रीय पात्रता व प्रवेश परीक्षा नीट में धांधली का प्रयास करने वाले अंतर्राज्यीय सॉल्वर गिरोह के सरगना नीलेश सिंह उर्फ पीके और उसके बहनोई को यूपी क्राइम ब्रांच द्वारा सारनाथ पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। पटना के पाटलिपुत्र कॉलोनी में साथ रहते थे। तब बताया गया कि वह यूपी, बिहार, दिल्ली से लेकर त्रिपुरा तक सक्रिय गैंग सॉल्वर गैंग का सरगना था। इसके बाद जनवरी 2023 में गुजरात में गुजरात पंचायत सेवा चयन बोर्ड की परीक्षा में प्रश्नपत्र लीक हो गया था। वहां की एटीएस ने 16 परीक्षा माफियाओं को गिरफ्तार किया। मुख्य साजिशकर्ता भास्कर कुमार को बताया गया, जो बिहार का रहने वाला था। उसके साथ ही पटना, नालंदा, लखीसराय और मुजफ्फरपुर के सात लोगों को दबोचा गया था। अगस्त 2023 में उड़ीसा एसएनजी सीजीएल का प्रश्न पत्र पटना के परीक्षा माफिया ने लीक किया था। इसका मास्टरमाइंड बिहार के हाजीपुर निवासी विशाल कुमार निकलू, जो पटना में ही ग्रामीण कार्य विभाग में कार्यरत था। इसमें कई और गिरफ्तारी भी हुई थी। अब तक हुए पेपर लीक और धांधली के मामले क्या हैं? तो फरवरी 2017 में BPSC की इंटर स्तरीय परीक्षा में धांधली मामले में तत्कालीन चेयरमैन और सचिव सहित कई लोगों की गिरफ्तारी हुई थी। मई 2022 में BPSC के सड़सठवीं पीटी का प्रश्नपत्र लीक का मामला उजागर हुआ था। ईयूओ में केस हुआ था और 18 से अधिक गिरफ्तारी हुई थी। सितंबर 2022 में BPSC के प्रश्नपत्र लीक मामले में ईयू में केस दर्ज किया गया था। इस मामले में 12 से अधिक लोगों की गिरफ्तारी हुई थी। अक्टूबर 2023 को बिहार पुलिस की सिपाही भर्ती परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक हुआ। कई जिलों में केस दर्ज हुआ, कई गिरफ्तारियां हुई, मास्टरमाइंड की तलाश जारी है। मार्च 2024 को बिहार लोक सेवा आयोग BPSC द्वारा ली गई 15 मार्च को शिक्षक भर्ती परीक्षा मामले में 270 अभ्यर्थियों और सॉल्वर की गिरफ्तारी हुई है। तो ये हमने एक छोटा सा अपडेट आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।